एश्वर्या, कैट्रीना नहीं बल्कि इस अभिनेत्री के प्यार में दूद्ध वाले तक बन गए थे सल्मान खान बॉलिवुड के दबंग खान यानी कि सल्मान खान का नाम बॉलिवुड की कई हसीनाओं के साथ जोड़ा जा चुका है जैसे कि संगीता बिजलानी सोमी अली कैट्रीना के फैश्वर या राय बचन और ऐसे कई सारे नाम हैं जिनके साथ सल्मान खान के अपेर की खबरें खूब चर्चा का विश्य बनी रही थी लेकिन इन में से किसी का भी नाम सल्मान के साथ शादी के बंदन तक पहुँचने से पहले ही तूट जाता है और ना ही अभी तक सल्मान खान का कोई रिलेशनशिप अभी तक शादी के करीब तक आया है लेकिन आज हम आपको बताने जा रहे हैं सल्मान खान की एक ऐसी लव स्टोरी के बारे में जिसे शायद आप में से कोई नहीं जानता होगा आप शायद इनका नाम भी नहीं जानते होगे जो आज हम आपको बताने जा रहे हैं बता दे कि सल्मान खान अभिनेत्री सईशा सेगल की मा शाहीन जाफरी से शादी करना चाहते थे सल्मान खान को शाहीन जाफरी से प्यार हुआ तब सल्मान खान की उम्र महज 19 साल थी उस जमाने में शाहीन जाफरी कॉलेज में पढ़ाई किया करती थी और सल्मान खान शाहीन को इसकदर प्यार किया करते थे कि सल्मान खान अपने पहले प्यार को देखने के लिए घंटो घंटो तक कॉलेस्ट के बाहर शाहीन जाफरी का इंतजार किया करते थे खबरों की माने तो जसीम खान की बायोग्राफी में कहा गया है कि सल्मान खान शाहीन के घर पर दूध और ब्रिट भी पहुचाया करते थे और शाहीन के लिए सल्मान खान दूध वाले तक बन गए थे जब सल्मान खान और शाहीन बानूं की मुलाकात हुई थी तब सल्मान खान बॉलेवर्ड इंडिस्ट्री में नए अभिनेता थे और दोनों को आपस में प्यार भी हो गया और बात शादी तक जा पहुँची लेकिन इनकी शादी कभी हो न पाई सल्मान और शाहिन की शादी ना होने का मुख्य कारंटी संगीता बिजलानी संगीता उस समय की मशूर मॉडल और 1987 में मिस इंडिया रह चुकी थी उन दिनों संगीता ने अपने बई अफ्रेंड मेजू अली से ब्रेक अप कर लिया था संगीता अकसर होटल सी रॉक के उसी हेल्थ क्लब में नजर आती थी शाहिन जापः और सल्मान खान का रिष्टा किसी भी अभिनेता से चिपा हुआ नहीं था अगर तभी सल्मान खान की जिंदगी में बॉलिवर्ट की सबसे खूबसूरत अभिनेतरी संगीता बिजलानी और सल्मान खान की शाहिन से दूरियां बढ़ने लगी और इनका रिष्टा खत्म हो गया अलाकि बाद में सलमान का संगीता बिजलानी से भी ब्रेक अप हो गया